सूरच पाल जी एक बात बदे हैं आप घीम घ्यान चर्चा मिशन चलाते हैं और गाउं देहा सब जगे जाकर भीम की बातों को बताते हैं क्या बहुजन समाज के लोग इतने भी घ्यानी नहीं है कि बाबा साब के मिशन को मुव्मेंट को समझ सकें उसके बावजोद भी आड सा विकास है कि लोग अपनी चीज़ों को ही नहीं समझ बाते हैं देखिए राष्ट निर्मान व्यक्ति निर्मान पर टिका हुआ होता है जिस देश के नौजवानों को चरित निर्मान की सिक्षा नहीं दी जाएगी उस देश के नौजवानों से अभावी नागरिक के रू को आप तक्निकी तरक और उन चीजों से काट करके जो साइन्टिप्ट टेम्परामेंट उससे काट करके उन्हाइद दूसरी लीक पकड़ा देते हो धार में अंधविष्वास जब उन्हें प्रोश देते हो उनकी बुद्धि को मलीन कर देते हो तो उनका चरीत्र डगमक हो होने के वज़े से नहीं वो बुद्धिमान हो पाते हैं राश्ट निर्मान में उनका योगदान जीर हो रहता है और निजी जीवन में भी वह खास उन्नती नहीं कर पाती है इस दिसा में काम के जाने की निसंदे आवा सकता है समाज को साइंटिफिक टेंप्रामेंट की जरुवत है बुद्ध की और भावसेफ डक्टर अंबेटकर की सिक्षा है साइंटिफिक टेंप्रामेंट पर जोड़ देती है चरित निर्मान पर जोड़ देती है व्यक्ति और बढ़ाय जाने की आवा सकता है तभी हम व्यक्ति निर्मान के साथ साथ व्यक्तित अप निर्मान और राश्ट निर्मान की दिसामें हम आगे बढ़ सकते हैं आपका भी बहत बहुत धन्यवाद और आप भी अपने चैनल के मादम से जो सीधी सची बातों को आम लोगों तक पहुचा रहे हैं चैनल के मादम से आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद मैं हमेज़ा इस बात को कहता हूँ कि बात कितनी अच्छी है यह महत्व नहीं रखता वो बात कितने लोगों तक पहुंचती है यह जहां तक महत्व रखता है अखवार, टेलीविजन चैनल, यूट्यूब यह जितने भी यह माध्यम है ये चरचा का या गोसिप का जो माध्यम है। ये तमाम माध्यम है, एक अच्छी बात को या बुरी बात को आगा तक पहुंचाने का। तो जिसके हाथ में माध्यम रहेगा वह प्रभावी रहेगा आज ज्यादतर सूचना का जो माध्यम है ऐसे लोगों के हाथों में सेंट्रिक है जो अच्छी बातों को कम और नेगेटिव बातों को आगे बढ़ा रहे हैं आपके लिए धन्यवाद आपके तमाम मित्रों के लि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले